हेलो बच्चों, स्वागत है आप सभी का science and fun nine tenth eleventh के यूट्यूब चैनल पे, जहां हम टीचर्स आपको दिल और दिमाग दोनों से पढ़ाते हैं। दोबारा से मिल रहे हैं हम आज, बारह बजे गए, तीन बजे फिर से आ गए, क्योंकि अब एग्जाम पास आ गया है, हमें जल्दी जल्दी मिलने की आदत डालनी चाहिए, है ना भाई। हमने अपनी तीन किताबें पूरी निपटा ली हैं, तीन किताबें पूरी निपटा ली हैं। मुझे लगा रात के नौ बजे history का टेस्ट लेने आना है, है ना, रात के नौ बजे आना है हमें, आराम से नौ से ग्यारह फिर से एमसीक्यू करेंगे, लेकिन वहां पे सिर्फ history के होंगे। तो ऐसे भी तो बच्चे होंगे यार जिनको अभी ज्योग्राफी का कुछ तो आता होगा। तो मैंने तीन सैंपल पेपर्स लिए, तीन सैंपल पेपर्स की पहले section A, section A, section A को मर्ज किया और बस साठ क्वेश्चंस लेके मैं आ गई। ठीक है, साठ क्वेश्चंस लेके मैं आ गई, क्योंकि मैंने रियलाइज किया NCERT क्वेश्चंस तो हम सारे बीच में कर चुके हैं, ए टू जेड कर चुके हैं, प्लस सब्जेक्टिव है, किसी को लर्निंग करनी है, समझना ही नहीं है, उसका टाइम वेस्ट होगा, है ना भाई। तो इससे अच्छा क्यों ना हम ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस करें, क्योंकि वहां आपके मार्क्स कटते हैं। और मैंने ये ऑब्जेक्टिव इसीलिए आपके सैंपल पेपर से ही लिए हैं। ठीक है, क्लियर करें शुरू फिर जल्दी से। पढ़ के आए हो? चलो बताओ कि, किस किस की कितनी कितनी तैयारी हो गई, ये बताओ पहले तो। कौन कौन सी किताब पूरी निपटा चुके हो या कितने चैप्टर्स बचे हैं, सेल्फ स्टडी करनी है तो क्या क्या करोगे, अब क्या क्या है। पोल सेशन होगा, हाँ जी, एक मिनट एक मिनट, कुछ नहीं पढ़ा ऐसा भी बच्चा है, ज्योग्राफी बची है, हाँ ज्योग्राफी तो बचनी चाहिए, ज्योग्राफी तो बचनी चाहिए, लेकिन देखते हैं यार अभी ज्योग्राफी में से आपको कितना कितना आता है, ये भी देखते हैं कि अभी जियो में से आप कितना कितना कर पाते हो। तो रिकॉर्ड मेंटेन करेंगे, ज्यादा लंबी क्लास नहीं है, सिर्फ सिक्सटी क्वेश्चंस हैं, कोशिश करेंगे सिक्सटी क्वेश्चंस इन सेवेंटी मिनट्स हम खत्म कर दें, ज्यादा टाइम वेस्ट नहीं करेंगे। इसीलिए जल्दी जल्दी से पोल करना, जल्दी जल्दी से मैं आंसर बताऊंगी, जल्दी जल्दी से एक डेढ़ घंटे में क्लास खत्म कर देंगे। ठीक है, एक quick revision type of class है, जल्दी जल्दी करेंगे। Okay let's begin then.
Let's begin with the first question. With the first question. पहला क्वेश्चन क्या कह रहा है? कह रहे हैं मैच द फॉलोइंग कर दो। मेरी बात फिर से ध्यान से सुनना, जब भी मैच द फॉलोइंग एग्जाम में आएगा आप चार में से एक ना एक सबसे पहले ढूंढ लो जो आप हंड्रेड परसेंट श्योर हो कि इसका तो आंसर यही होने वाला है। हंड्रेड परसेंट जिसमें आप श्योर हो कि इसका आंसर तो यही होने वाला है। जैसे जब मैं ये क्वेश्चन बना रही थी तो मैंने देखा कि मुझे पता है इसमें स्वदेशी मूवमेंट हंड्रेड परसेंट इसका क्या है। मैंने देखा स्वदेशी मूवमेंट इसका हंड्रेड परसेंट क्या है, तो स्वदेशी मूवमेंट का हंड्रेड परसेंट ट्राई कलर है, है ना भाई, ट्राई कलर वाला है। अब फोर्थ का ए पार्ट किसमें है? ए में है। तो यार ऑप्शन यहाँ पे तो यूँ चुटकियों में आंसर निकल आया और वो है A part. Very good Pratul, Simran, Anshu, Alokik, Afreen, Madhavi, Priyashi, Amar, बिल्कुल सही, ए पार्ट, ए पार्ट। चलिए दूसरा, दूसरा जल्दी जल्दी करेंगे। Resources that are found in a region but have not been utilised. देखो रिसोर्सेज के टाइप्स नहीं आ रहे हैं, लेकिन इसी बार के सैंपल पेपर में दिया हुआ था, तो मैंने कहा ठीक है भाई ले जाते हैं, ले जाते हैं, हमने तो क्लासिफिकेशन पढ़ाई है। ऐसे कौन से रिसोर्सेज हैं जो एक रीजन में है लेकिन उनको फुली यूटिलाइज नहीं किया है, उनको फुली यूटिलाइज नहीं किया है। स्टेटस ऑफ डेवलपमेंट के बेसिस पे बाइफर्केट होते हैं ये resources. Very good, very good, very good, बहुत बढ़िया। Riya, Parth, Ishika, Shiza, Anant, Prakhar, Lucky, Ayush, very good, Jimmy, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। तो हो गई आपके पोटेंशियल रिसोर्सेज, क्योंकि बच्चों रिन्यूएबल जो रिन्यू हो जाए, डेवलप्ड जो आइडेंटिफाइड है और यूज भी हो रहे हैं, नेशनल जो एक नेशन के इंटरेस्ट के होते हैं, बचा पोटेंशियल जिसका मतलब ये है, ठीक है, जिसका मतलब ये है। Next, study the data given below. ये डेटा पढ़ना है और इसके वर्ल्ड बैंक का सोर्स है। In spite having a higher total income than Germany, Japan has a lower per capita income. बताइए क्या कारण है? इसके बेसिस पे अगर देखो टोटल जीडीपी पर कैपिटा, कह रहे हैं हायर टोटल इनकम है, हायर टोटल इनकम है लेकिन पर कैपिटा कम है। क्या मतलब है इसका? More equitable distribution, more rich people than poor people Germany में। जापान में स्मॉलर पॉपुलेशन है, जापान में बिगर पॉपुलेशन है, यानी कि टोटल इनकम ज्यादा, टोटल इनकम ज्यादा और पर कैपिटा इनकम कम क्यों होगी? मैंने आपको बताया था एग्जाम्पल होल इको के सेशन में, मैराथन में, कि कैसे अगर पॉपुलेशन ज्यादा निकल गई तो ओवरऑल आंसर कम आ जाता है। तो डी इसका करेक्ट आंसर होगा, डी इसका करेक्ट आंसर होगा, एकदम बढ़िया, बिल्कुल सही। अगला, अगला, in which one of the following state is overgrazing the main reason for land degradation? बहुत प्यारा सवाल है और कई बार एग्जाम में आया हुआ सवाल है। ओवरग्रेजिंग किस जगह का कारण है लैंड डिग्रेड करने का? ये भी रिसोर्सेज चैप्टर से है। कल हम ज्योग्राफी की मैराथन कर रहे हैं सुबह 9 बजे। Resources, forest, agriculture, water, minerals, manufacturing, सब कुछ, सब कुछ, सब कुछ, सब कुछ, सब कुछ, सब कुछ जल्दी से बताएँगे। ओवर ग्रेजिंग, ओवर ग्रेजिंग मतलब वहाँ पे ज्यादा भेड़ बकरी चरते हैं, ओवर ग्रेजिंग। बहुत बढ़िया। क्या मुझे कमेंट्स में कोई बताएगा, क्या मुझे कमेंट्स में कोई बताएगा ओवर इरिगेशन कहाँ का कारण है? ओवर इरिगेशन कहाँ का कारण है, बताइए। मनीष बेटा, उसके लिए आपको सेल्फ स्टडी करनी ही पड़ेगी, करनी ही पड़ेगी। सब कुछ मैं बता चुकी हूँ। Despite the constitutional prohibition, the evil dash of has not ended completely. कह रहे हैं संविधान ने मना किया एक पर्टिकुलर चीज को, लेकिन तब भी ये चीज खत्म नहीं हुई, और वो है अनटचेबिलिटी, इलिटरेसी, सोशल डिमार्केशन या इलीगल ट्रेड। संविधान प्रोहिबिट करता है। Very good Punjab, very good, very good, बिल्कुल सही है। यस, अनटचेबिलिटी कहती है ना तो रिलीजन में डिफ्रेंसिएशन करो ना अनटचेबिलिटी करो, तब भी ये काफी ज्यादा देखी जाती है। अगला, हाँ फिफ्थ कर लिया ना, sixth. Proportionately is an important practice in power sharing, यानी कि equal distribution proportion, which includes proportional allocation of job representation and participation by ethnic group leader. यानी कि many political organizations demanded an independent Tamil state. Just a second.
यहाँ पे एक लाइन आएगी, which of the following is depicting proportionality. Question ये है, क्वेश्चन ये है, हाँ क्वेश्चन गलत है तभी मैंने चेक कर लिया, एक मिनट। इसमें आएगा, इसमें आएगा कि which of the following is an example of poor proportionality, proportionality, yes. अब आंसर करो, अब आंसर करो, सॉरी मेरे को लग ही गया था तभी मैं एकदम वो पेपर देखने चली गई। सो मैनी पॉलिटिकल ऑर्गेनाइज, यहाँ पे इसकी बात कर रहे हैं कि क्या एक इंपॉर्टेंट प्रैक्टिस है पावर शेयरिंग की। मैनी पॉलिटिकल ऑर्गेनाइजेशन ने डिमांड करा Tamil state in Sri Lanka, role and responsibilities are allotted to both the central and state government. Around 24% of total seats in Lok Sabha are reserved for members belonging to SC, ST categories. Minority French speaking community around 45% is more rich and powerful. ध्यान से देखना, यहाँ पावर शेयरिंग में बेल्जियम और श्रीलंका की बात नहीं की जा रही है, तो इसलिए हम ए और डी पॉइंट तो लिखेंगे ही नहीं, हम लिखेंगे ये प्रोपोर्शनैलिटी मतलब कोशिश की गई एस सी एस टी वालों को जनरल के बराबर रखने की, इसीलिए उनका प्रपोर्शन लिया गया उनके टोटल, अ, पॉपुलेशन का परसेंटेज, ठीक है, टोटल पॉपुलेशन का परसेंटेज। चलिए चलिए, there are two statements marks assertion reason है। बेल्जियम एक छोटी कंट्री है, रशिया में ये शेयर करती है बॉर्डर फ्रांस, नीदरलैंड, जर्मनी और लग्जमबर्ग से। बता दो भाई, बता दो भाई। अरे वाह दीपमनी जी, आप आ जाइए कराने, यहाँ पे आ जाइए। अच्छा, गुलाब का फूल आया पिछले सवाल के लिए, very good, very good. Yes, A is wrong and R is correct. A is wrong and R is correct, क्योंकि बेल्जियम रशिया में कहाँ से आ गया यार, यूरोप में है। चलिए, for a famous businessman's mall building project a slum in Mumbai is being cleared. देखो कह रहे हैं एक मॉल बनाने के लिए क्या किया जा रहा है, एक मॉल बनाने के लिए एक स्लम को क्लियर किया जा रहा है and its people displaced with only a small payment for their land.
There have been protest and a public interest litigation has been filed in the court. What should the local government do? Local government क्या करे? पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन एक ऐसा फिनोमिना है जिसमें एक पर्टिकुलर इंसान को प्रॉब्लम नहीं होती, बल्कि ग्रुप ऑफ पीपल को प्रॉब्लम होती है। उसके तहत केस नहीं, पीआईएल दर्ज की जाती है। फॉर एग्जाम्पल, अगर आपके घर के नीचे बहुत सारे लोग पार्किंग में गाड़ियां लगा जाते हैं, इससे आप सबको प्रॉब्लम है, तो उसके लिए आप पीआईएल दर्ज कराओगे, ठीक है। Okay, cancel the project, arrest the protester, forcefully remove the people, wait for the court's judgment, wait for the court's judgment. तो आपको पता है यार, आपको तो पता ही है कि क्या करेंगे। हमें बिना किसी, अ, जज के फैसले के कुछ भी नहीं कर सकते हैं, तो हम लोग कोर्ट का, कोर्ट के रिजल्ट का वेट करेंगे, ठीक है। हाँ जी। Ninth, the gender division is not based on biology but it is a social expectation and stereotypes, hierarchy, politics या बोथ बी एंड सी, या both B and C. Gender division biologically नहीं होता, क्योंकि बायोलॉजिकली तो सेक्स होता है, है ना भाई, सेक्स ऑफ अ चाइल्ड होता है। यहाँ पे बायोलॉजिकल डिफरेंस में एक तो हो गया आपका एक्सपेक्टेशन जो समाज रखता है, दूसरा क्या होता है, दूसरा क्या होता है, and it is zero wrong till now. Very good, very good. अच्छा, बहुत सारे बच्चे ए कर रहे हैं, बहुत सारे बच्चे डी कर रहे हैं, लेकिन एक्चुअली में बेटा स्टीरियोटाइप्स यहाँ पे क्यों आएगा, क्योंकि हम लोगों ने माइंड में ये सोच रखा है कि ये यही करेगा, ये वही करेगा। ये स्टीरियोटाइप थिंकिंग है। जैसे कल के सेशन में आपने देखा, ashu sir ने कहा मुझे साड़ी पहनने दोगे क्या, तो मैंने कहा नहीं, मैं नहीं पहनने दूंगी साड़ी। तो क्यों मैंने बोला, क्योंकि मेरा स्टीरियोटाइप है, मैं सोच रही हूँ यार ये आदमी कैसे पहन सकता है साड़ी, राइट, तो इसीलिए ए आएगा। Okay, look at the picture, ये पिक्चर को देखो और बताओ कौन सा ऑप्शन इसको बेस्ट, बेस्ट डिपिक्ट कर रहा है, कौन सा इसको बेस्ट डिपिक्ट कर रहा है। सेशन को लाइक करो यार, जल्दी से लाइक करो, अभी तक किया ही नहीं है तुम लोगों ने यार, लाइक करो जल्दी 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 जल्दी।
जितनी जल्दी जल्दी लाइक करोगे उतनी जल्दी जल्दी आगे बढ़ते चले जाएंगे और जल्दी से सेशन को खत्म कर लेंगे, जल्दी से। ओके, सो यहाँ पे आप देख सकते हो ये लोग हैं, ये कटोरे में पावर मांग रहे हैं एक्चुअली किससे, सेंट्रल गवर्नमेंट से। तो यहाँ पे क्या हो रहा है, बी पार्ट, सेंट्रल गवर्नमेंट कहीं ना कहीं फेडरल डिवीजन को ढंग से पावर नहीं दे रही है। दस है, आपने ए किया है, ऑलरेडी कर दिया, ऑलरेडी कर दिया। The state representatives are begging before the central government. यार एक बात सुनो, यार एक बात सुनो, ध्यान से सुनो। आपने, हाँ बी है, ए है, दोनों कह रहे हो आप लोग, अब दो, दोनों कह रहे हो, लेकिन एक्चुअली एक बात बताओ आप लोग, यहाँ पे ये सरल भाषा है कि ये लोग इनसे पावर मांग रहे हैं, लेकिन एक्चुअली सेंट्रल गवर्नमेंट फेडरलिज्म की स्पिरिट यानी कि power should be given to lower section, उसको अंडरमाइन कर रही है, उसको अंडरमाइन कर रही है। तो यार बी होना चाहिए ना। लेकिन अच्छा एक बात और, ये दोनों ऑप्शन अगर आप ध्यान से देखो ना तो सिमिलर है, बात दोनों की सेम है। अगर आप हिंदी देखो, यहाँ पे सेंट्रल स्टेट फेडरलिज्म क्या है, सेंट्रल स्टेट एंड लोकल, उसकी स्पिरिट को दबा रही है, और यहाँ ये लोग भीख मांग रहे हैं पावर्स की। बातें दोनों सेम है, बातें दोनों सेम है, लेकिन B option actually SST wise correct है, सिविक्स वाइज करेक्ट है, ठीक है। चलो बातें हिंदी में, अर्थ दोनों का सेम है। मैप पॉइंटिंग भी करेंगे यार, क्यों नहीं करेंगे मैप पॉइंटिंग, क्यों नहीं करेंगे, क्यों नहीं करेंगे, बिल्कुल करेंगे। चलो, welfare economics is the branch of economics that seek to evaluate economic policies in terms of their effects on the well-being of the community. अच्छा, which one of the following improvement to your locality would not align with this view of welfare? So basically एक जनरल क्वेश्चन डेवलपमेंट वगैरह से जनरल सा क्वेश्चन, एक सेकेंड, NCERT की लाइन देख देंगे, A is literal, B is meaningful. Yes Ayushi बिल्कुल सही, ए इज लिटरल, दोनों की बातें सही हैं, लेकिन बी इज मीनिंगफुल। तो मार्किंग स्कीम में बी ऑप्शन होना बहुत बहुत अनिवार्य है। टीचर के पास बी ऑप्शन आएगा, टीचर के पास लिखा आएगा कि बी ऑप्शन है, समझ रहे हो यार? यहाँ पे हम तभी तो मिले हैं कि तुम्हें पता चले कैसे आंसर करना है और क्यों मिले हैं हम यहाँ पे, क्यों मिले हैं। Okay, Welfare economics is the branch of economics that seeks to evaluate economic policies in terms of their effects on the well-being of the community. Community की well-being करनी है तो क्या करें? वैक्सीनेशन करें स्ट्रे डॉग्स को, building ramps in the society to aid the disabled, providing safety equipment to the garbage collectors, opening a park for the people who can pay the membership fees.
यार आप लोग, अच्छा thank God, thank God change हो गया। गुलाब का फूल दे देना, क्योंकि तुम लोगों ने पता नहीं कितने लोगों ने बी किया है, लेकिन एक्चुअली यहाँ पे पूछा है not align, not align. Community की वेलबींग के लिए ये तीन ऑप्शन तो हैं, ये वाला नहीं है। इससे वेलबींग नहीं होगी, पैसे ले रहे हैं ये लोग, तो मेंबरशिप फीस चार्ज कर रहे हैं, ठीक है। बारवा, how many components does any political party has? Components answer MCQ poll में टिक करोगे और कंपोनेंट्स का नाम मुझे कमेंट्स में बताओगे। हर बच्चा कंपोनेंट्स का नाम मुझे कमेंट में बताएगा। यार हर एक नए क्वेश्चन के लिए लाइक तो बनता है यार, 5000 लाइक करो जल्दी से, फटाफट से। ओके, 80-20 रूल करेंगे ना सुबह सुबह। और सच बता रही हूँ, एक डेढ़ घंटे में सेशन खत्म करके तुम्हें एक घंटा खुद से पढ़ने का भी टाइम दूँगी, क्योंकि SST में सुन के जाओगे तो नहीं लिख पाओगे, एक बार खुद से पढ़ोगे, वो पीपीटी उसी टाइम बैठ के तुम लोग रीड करोगे उन क्वेश्चंस को। क्वेश्चन आंसर्स फॉर्म में लाऊँगी ताकि तुम लोग कहो यही आया है पेपर में, यही आया है पेपर में। वेरी गुड, तीन है, कौन कौन से? Active members, leaders and followers. ठीक है, अगला, अगला, who wrote the book Hind Swaraj? अरे भाई इतना इजी पीजी आज ही सुबह किया है, आज ही सुबह हमने history में देखा कि किसकी किताब है ये। पार्टिजन्स कहाँ से आ गया भाई? हाँ जी, किसने लिखी हिंद स्वराज? हिंद स्वराज किताब किसने लिखी? ऑफ कोर्स ज्यादा टाइम वेस्ट ही नहीं करना, महात्मा गांधी जी ने, ये तो पता है हमको। Okay, we have not inherited the world from our forefathers, we have borrowed it from our children. क्या लाइन है बच्चों, लाइन के लिए गुलाब का फूल हो जाए। देखो कितनी बेहतरीन और गहरी लाइन है। कह रहे हैं, कह रहे हैं हम लोगों ने ये अपने पूर्वजों से नहीं लिया, ये सोचो हम लोगों ने अपने बच्चों को ये नेचर वापस करना है, हमारे पास उधार है। तो which of the following best displays the principle in action? क्या दिखा रही है लाइन? क्वेश्चन कितना बेहतरीन है, आप देख रहे हो क्वेश्चन कितना अच्छा है, देख रहे हो आप?
गहरी बात है ना भाई, बहुत अच्छी बात लिखी है यार कि नेचर हमारा जो है वो हमने उधार पे लिया हुआ है समझो, और उसको उसी तरीके से ट्रीट करो, उसी तरीके से ट्रीट करो। Using up current oil reserve before beginning to explore more, use करते जाओ। Moving to oil reserves under the sea to avoid drilling on land, moving to alternative fuels to conserve world oil reserve, using modern drilling facilities. मतलब इन तीन में तो आप देख सकते हो कि बस आपको और अदर मेथड बता रहे हैं ऑयल को यूटिलाइज करने का, लेकिन इस वाले में, सी वाले में कह रहे हैं कि भैया, कि भैया ढंग से फ्यूल को यूज करो या इसका कोई सब्सटीट्यूट देखो, या इसका कोई सब्सटीट्यूट देखो। ठीक है बच्चों, ठीक है। चलिए पंद्रह, दो स्टेटमेंट दी हुई है, कह रहे many artist and poets within Europe made paintings and wrote poems to highlight the plight of Greeks under Ottoman Empire. Many Europeans had sympathies. अब देख लो ये ग्रीक आर्किटेक्चर वाले से है, ग्रीक वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस से। Many Europeans had sympathies for ancient Greek culture and supported the work of Greek nationalist. बताइए, ऑप्शन पढ़ लेना, ऑप्शन पढ़ लेना, कहीं ऑप्शन गलत पढ़ो तुम लोग, ऑप्शन सही पढ़ लेना। अविश जी कह रहे हैं answer is a. Questions tricky हैं तो यार देखो तुम्हें ऐसी थोड़ी करा दूँगी अब क्वेश्चन सीधे साधे भोले भाले, वो तो कर लिए। एटी ट्वेंटी की वीडियो सुबह आएगी सात तारीख को सुबह सुबह, ताकि आप लोग जो सुन के जाओ वही आपके पेपर में आए। ओके, दोनों बातें सही हैं, दोनों ग्रीक वॉर को, अ, डिस्क्राइब कर रही हैं। यहाँ पे बहुत सारे बच्चे ए पे गए, फिर से सत्रह परसेंट बच्चे ए पे हैं, लेकिन एक्चुअली आपको जान के शफल करके दिए जाएँगे ऑप्शंस, ताकि आप लोग कंफ्यूज होके वही लिख दो जो आप पूरे साल लिखते आए हो। Sixteenth, sixteenth, Lakshmi owing about three hectares of unirrigated land dependent only on rain and growing crops like jowar and arhar. All seven members of her family work in the field throughout the year. You will see that everyone is working and none remains idle. But in actual fact, their labor effort gets divided. Each one is doing some work but fully employed नहीं है। ये क्या दर्शा रहा है? ये कौन सी सिचुएशन दर्शा रहा है? I am sorry, <coughs> ये कौन सी सिचुएशन दर्शा रहा है? सुबह की क्लास का टाइम मिल जाएगा, वो यार चार पांच बजे होगा।
एब्सोल्युटली करेक्ट। ये अंडर एम्प्लॉयमेंट भी है क्योंकि less than their capability they are working, और साथ ही साथ ये क्या है, डिस्गाइज यानी कि हिडन अनएम्प्लॉयमेंट भी है। डिस्गाइज यानी हिडन अनएम्प्लॉयमेंट भी है। Which is the official language of Sri Lanka? Sri Lanka की ऑफिशियल लैंग्वेज क्या है? ऑफिशियल लैंग्वेज क्या है श्रीलंका की? रात को 9 बजे history के क्वेश्चंस करेंगे, history के क्वेश्चंस करेंगे। यार आप लोग, कई लोग डी कर रहे हो, लेकिन डी नहीं होगा क्योंकि ऑफिशियल लैंग्वेज एक ही थी और वो थी सिन्हालास। मेजॉरिटेरियनिज्म के अंडर ऑफिशियल लैंग्वेज घोषित की थी सिन्हालास को, घोषित की थी सिन्हालास को। Development of a country can generally be determined by, development of a country can generally be determined by per capita income, average literacy level, health status of its people, all of the above, all of the above. ध्यान से करना, कुछ नहीं लिखा वर्ल्ड बैंक यूएनडीपी, तो अकॉर्डिंगली हम क्या-क्या कंसीडर करते हैं, हम क्या-क्या कंसीडर करते हैं अकॉर्डिंगली, सोच के आंसर देना। Per capita, average literacy, health status या सारी चीजें, सारी चीजें can be generally determined. Very good, very good, very good. सारी चीजें, सारी चीजों को हम इस्तेमाल कर सकते हैं दो देशों को कंपेयर करने के लिए। Very good, very good. The forest cover in India as of December is nearly 25%. In the past decade, the government has tried to meet the target of increasing the forest cover to 33%. Although there have been efforts to increase the forest cover in the past few years, forests are not thriving as they used to. What could be the reason for this? कोशिश की जा रही है फॉरेस्ट एरिया को बढ़ाया जाए, लेकिन उस तेजी से फॉरेस्ट एरिया नहीं बढ़ रहे हैं। क्या कारण है? क्या कारण है?
बेटा एक्चुअली वो पीपीटी है, आप उसको पीपीटी वो होते हैं ना पावर पॉइंट आप डाउनलोड कर लो, उसमें खुल जाएगी। नहीं तो मैं यार पीडीएफ्स बनवा के भेजती हूँ आपको पीपीटीज की। मैंने गलती से उसको ना पीपीटी में ही सेव कर लिया था सुबह। आप उसको गूगल पे चेंज भी कर सकते हो, वो डाउनलोड हो गई ना, आप उसको गूगल पे आई लव पीडीएफ नाम की साइट खोलो, उस पर उस फाइल को लगा दो, वो पीडीएफ बन जाएगी। सही है। सॉइल इरोजन हो रहा है, लो सॉइल क्वालिटी है, जिसकी वजह से फॉरेस्ट एरिया बढ़ ही नहीं रहा है। बिल्कुल सही है, बिल्कुल सही है। अगला, the loans extended by which of the following institutions come under the category of formal sector loan? कौन, कौन आगे एक्सटेंड करता है loans? Cooperatives, investor, money lender या ऑल ऑफ दीज? ध्यान से सोचना, फॉर्मल सेक्टर का पार्ट है, कह रहे हैं फॉर्मल सेक्टर का पार्ट है। आंसर तो स्टेटेड है, आंसर तो स्टेटेड है, बता ही रखा है। ड्राइव पे डाल दूं सारी पीपीटीज आजकल की, ये कर दूं, और वो ड्राइव का लिंक मैं व्हाट्सएप चैनल पे भी भेज दूंगी, ठीक है। मेरी आवाज को क्या हुआ, मेरे को लग रहा है मेरा गला भी खराब होने वाला है। <clears throat> क्या डाउट है नाइनटीन्थ में? देखिए इनमें से फॉर्मल कौन है? कॉपरेटिव्स। फॉर्मल कौन है? कॉपरेटिव्स। तो क्या होगा? ए पार्ट, ए पार्ट। अच्छा जल्दी से बता दो, ये एक सैंपल पेपर खत्म हो गया, बीस क्वेश्चन, बीस में से कितने आए? बीस में से कितने आए जल्दी बता दो सारे बच्चे, जल्दी जल्दी बता दो। देखो आधे घंटे में बीस क्वेश्चन कर लिए, मैंने कहा था टाइम वेस्ट नहीं करेंगे, फटाफट से करेंगे, फटाफट से। मुझे भी आपका टाइम वेस्ट नहीं करना, मुझे पता है बच्चों को याद करना है, मुझे पता है। मैंने तभी history भी सुबह तुम्हें तीन घंटे में खत्म करा दी, वरना पांच घंटे से कम में खत्म होने वाली चीज नहीं है history. अरे वाह, अरे वाह, बहुत बढ़िया। जो बच्चे अभी नए जुड़े हैं दोबारा से इक्कीस नंबर से जुड़ जाओ, चालीस क्वेश्चन अभी भी बचे हैं, वी हैव फोर्टी क्वेश्चंस लेफ्ट। बहुत बढ़िया, एक नंबर भी आया आदित्य गुप्ता आपका है। Okay okay, very good very good. आगे चलते हैं, आगे चलते हैं। अगले बीस क्वेश्चन के फिर से मैं तुमसे पॉइंट्स पूछूंगी, दोबारा से एक से बीस डाल लो, अगले बीस के फिर से तुमसे पॉइंट पूछूंगी, पूछूंगी। अब सैंपल पेपर चेंज हो रहा है। चलो भाई अगला सवाल, अगला सवाल, where did Mahatma Gandhi make salt out of the sea water?
Out of the sea water, very very easy. कहाँ पे बनाया, कहाँ पे? क्या हो गया history में 5 मार्कर कौन से चैप्टर से आ सकते हैं यार? अभी तक तो यूरोप से लग रहा है यार कि यूरोप से आ सकते हैं। दांडी इन गुजरात, बिल्कुल सही। ये तो सबको ही पता है, ये तो कोई अगर SST नहीं पढ़ता है उसको भी पता है, ashu sir को भी पता होगा ये। चलो, which of the following social reformers fought against caste system? Caste system के लिए इनमें से कौन लड़ा? Jyotiba Phule, Mahatma Gandhi, B R Ambedkar या सारे के सारे? ये सवाल है gender, religion and caste chapter से। बताओ भाई, कमाल हो गई आज तो 5000 लाइक भी नहीं कर रहे हो, ढीठ बने हुए हो, वाह। अरे यार क्या हो गया, गुजरात की स्पेलिंग गलत हो गई तो। अरे यार SST हिंदी में बहुत बच्चों की है यार। मेल कर दो रुद्राक्ष या इंस्टाग्राम पे भेज दो। अरे इतना कम परसेंटेज क्यों है? ओ भाई गुलाब का फूल चाहिए मुझे, मुझे तो चाहिए गुलाब का फूल, मुझे तो चाहिए ही चाहिए, चाहिए ही चाहिए। D is the correct answer, D is the correct answer. Oh yes, oh sorry, मैंने ओ हो हो हो, I am sorry, I am sorry, मेरे दिमाग में मैं बोलना चाह रही हूँ नेशनलिज्म इन इंडिया और मैं लिख रही हूँ, ओ आई एम सो सॉरी यार, सॉरी सॉरी, बिल्कुल गलती हो गई क्योंकि आज हमने सुबह की है, ये वाला टॉपिक भी था, मेरे से गलती हो गई, I am really sorry. Of course nationalism in India, nationalism in India, yes yes yes, मेरे से गलती हुई है। ओके यार ये बता दो यार, आज ही किया ये भी ग्लोबल वर्ल्ड से, ये पिक्चर क्या डिपिक्ट कर रही है? इजी सा सवाल है ये, पिक्चर, पिक्चर बेस करा रही हूँ, तुम मेरे को बोलते हो ना, इसी सेशन में देखो 4-5 है, इसी सेशन में 4-5 है, जल्दी बता दो ये पिक्चर क्या है। यार मैं कंफ्यूज करती हूँ यार, क्या हो गया यार, गलती से हो गया यार, गलती से हो गया, मतलब मैं बोल रही हूँ दिमाग में चल रहा है आज सुबह पढ़ाया है, आज सुबह पढ़ाया और जेंडर रिलीजन एंड कास्ट लिख रही हूँ। आजकल दिमाग में वाकई खिचड़ी पकी हुई है।
ओके यार, आउटकम से तो नहीं लग रहा, फाइव मार्कर पॉलिटिकल पार्टी से लग रहा है, आउटकम से तो नहीं लग रहा, नहीं नहीं लग तो नहीं रहा, बाकी भैया इस बार कुछ भी हो सकता है। Okay, so this is Irish potato famine, this is Irish potato famine, humble potato. इतना ज्यादा पेजेंट्स डिपेंड हो गए कि जब खेती खराब हुई बहुत सारे लोग मारे गए, बहुत सारे लोग मारे गए, थाउजेंड्स ऑफ पीपल। अरेंज कर, अच्छा sorry sorry, this question is deleted, मैंने ये पढ़ लिया था लेकिन क्लास से जस्ट पहले पढ़ा, ये ग्लोबल वर्ल्ड के आगे के हिस्से से है, तो एक क्वेश्चन तो आपका वैसे ही कम हो गया साठ में से। हाँ जी, क्रॉप आइडेंटिफाई कर दो। I know अभी ज्योग्राफी हमने नहीं पढ़ी है ma'am, I know that, but तुक्का तो मार सकते हो, कोशिश तो कर सकते हो। ट्रॉपिकल भी है, सब ट्रॉपिकल भी है, ट्रॉपिकल भी है, सब ट्रॉपिकल भी है, अच्छे से उगती है हॉट और ह्यूमिड क्लाइमेट में, इक्कीस से सत्ताईस डिग्री सेल्सियस ये ग्रो होती है वैरायटी ऑफ सॉइल्स पे, मैनुअल लेबर भी चाहिए होता है, और सेकंड लार्जेस्ट प्रोड्यूसर है इंडिया इसका। इतने सारे हिंट पॉइंट्स, इतने सारे हिंट पॉइंट्स, जल्दी से बता दो। ओके यार तुम लोग ये गलत क्यों कह रहे हो? ट्वेंटी फर्स्ट क्वेश्चन, एक सेकेंड, एक मिनट में वापस आ गई। ट्वेंटी फर्स्ट क्वेश्चन ना, यहाँ पे कुछ बच्चे लिख रहे हैं गलत है, क्यों गलत है रीजन दोगे? जो गलत लिख रहा है वही कमेंट करेगा, बाकी मत करना। एक बार सुन ले भैया इनकी, एक बार सुन ले, क्योंकि ना हर बार का हो चुका है ये। बताओ एक बार क्यों बेटा, क्यों बेटा, क्यों ये गलत है, मतलब ये बताओ। अनुज आप तो सही कह रहे हो, बाकी लोग कुछ कुछ लोग का मैं पढ़ रही हूँ रॉन्ग है, रॉन्ग है, मैं वापस आई देखने, क्यों रॉन्ग है? ए होगा, क्या बोला है यहाँ पे क्वेश्चन में, क्या बोला है कि मेक सॉल्ट, साबरमती में ही सॉल्ट बना लिया था तो यात्रा क्यों करी थी? एक बात बताओ, अगर साबरमती आश्रम में ही उनको नमक मिल गया तो इतनी बड़ी यात्रा क्यों करी उन्होंने चौबीस दिन की? ए कैसे होगा? मतलब एक लिखता है उसको देख के चार लिखते हैं, उसको देख के छह लिखते हैं। कह रहे हैं एक ट्वेंटी फोर के लिए मार्क्स दे दो, एक ट्वेंटी वन के लिए, क्यों? साबरमती कैसे होगा, वहां से तो यात्रा शुरू करी। ओके, इसका आंसर क्या है? शुगर केन। इसका आंसर क्या है? Sugar cane. ओ भाई साहब, सिर्फ फोर्टी फोर परसेंट।
सिर्फ 44%, सिर्फ 44%। यार सब ट्रॉपिकल और ट्रॉपिकल में राइस कैसे लिख रहे हो यार, भगवान जाने यार, भगवान जाने। चलो अगला, अगला, कोई बात नहीं, लास्ट में ना डिस्कस करेंगे क्या गलत क्या सही, ठीक है। चलो, which subjects are included in the concurrent list? Concurrent list जो कि कॉमन इंटरेस्ट के सब्जेक्ट्स रखती है, जो कि कॉमन इंटरेस्ट के सब्जेक्ट रखती है, बताओ। नेशनल ओ मैंने पहले, ओहो आंसर तो बता ही दिया मैंने, है ना भाई। बोथ मेरे को लगा सब्जेक्ट दिए होंगे यार, हाँ विच सब्जेक्ट्स, तो यार मेरे को ऐसा लगा सब्जेक्ट्स एग्जाम्पल में दे रखे होंगे, लेकिन यहाँ पे कॉमन इंटरेस्ट की बात की गई है, नेशनल और स्टेट दोनों। यस बिल्कुल सही, बिल्कुल सही। चलो अगला, डैम्स रिवर्स, ओहो फंस गए, फंस गए। मैं ही कर दूं ये, मैं ही कर दूं, बताओ यार। कल मैं सुबह मिलूंगी ना, सीधा फिर रात को मिलूंगी, मैं बीच में कल नहीं मिलूंगी। ज्योग्राफी पढ़ा रही हूँ जिसमें तुम्हें बैठ के लर्निंग, मतलब हद से ज्यादा लर्निंग करनी पड़ेगी बस, अगर क्रैक करना है। और अगर चुपके से बताऊंगी कुछ क्वेश्चंस, वो वो भी कर लोगे तो मार्क्स अच्छे आ जाएंगे, सिर्फ वो वो भी कर लोगे तो। हर चैप्टर के 4 से 5 सवाल दूंगी कल की क्लास में सुबह, वो भी कर लोगे तो ज्योग्राफी डन है, डन है ज्योग्राफी। ओके बच्चे लिख तो रहे हैं, कोशिश कर तो रहे हैं। D part, D part is the correct answer. ये तो आपको लोकेशंस बेटा याद करनी पड़ेंगी, ये तो आपको लोकेशंस याद करनी पड़ेंगी बस। यार बैकलॉग अपना आज पूरा कर लेना, अपना पूरा बैकलॉग कर लेना। तुमसे मैं पोल करूंगी अभी Telegram पे, बता देना history याद होगी तो history के क्वेश्चंस करने आएंगे। ऐसे ही एक डेढ़ घंटे की क्लास लेंगे रात को भी, बस ज़्यादा लंबी क्लास नहीं लूंगी, 60-70 क्वेश्चन ही लेके आऊंगी, लेकिन वो सिर्फ history के होंगे, सिर्फ history के होंगे। तो थोड़ा सा आपको पता चल जाएगा कि कितने पानी में है आप, ठीक है। 9 बजे वाली क्लास होगी यार, रात को 9 बजे, हाँ जी। वो Consider the following statement regarding caste in politics and identify the incorrect one. Caste in politics, caste in politics, caste in politics क्या रोल प्ले करती है?
कास्ट इन पॉलिटिक्स इनकरेक्ट बताना है कि हमेशा पॉजिटिव रिजल्ट होते हैं, इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है सेंट्रल गवर्नमेंट को बनाने में, ये जो रिफॉर्म्स लाए जाते हैं ये कास्टिज्म को कम करते हैं, ये जो है ये हमारी सोसाइटी में विजिबल है काफी समय से। Incorrect one, incorrect one. Ma'am मेरे को मैथ से ज्यादा डर, बिल्कुल बेटा लाजमी है क्योंकि SST हम बहुत समय से पढ़ते नहीं है इसलिए। कार्तिक ये कोई लेटर नहीं है जिसमें आप पहले मेन बॉडी फिर बीच का फिर अंत का लिखोगे, ऐसा कुछ भी नहीं है। मैं हमेशा बोलती हूँ फाइव मार्कर को बस शुरू करोगे ना जब, तो स्टेटमेंट डाल देना फॉलोइंग करके और फिर अपने पाँच पॉइंट्स लिखना शुरू कर देना। कोई फॉर्मेट नहीं, कोई कुछ नहीं, सीधा आपको उसके टॉपिक के बारे में जो पता है आप आगे पीछे भी पॉइंट्स कर सकते हो, बस कर देना। लेकिन कुछ क्वेश्चन होते हैं जैसे कि रिसोर्स प्लानिंग, उसमें आप स्टेप बाय स्टेप ही लिखोगे ना। अब यूनिफिकेशन है, आप स्टेप बाय स्टेप ही तो लिखोगे, उन चीजों में आपको स्टेप बाय स्टेप ही करना होगा, ठीक है। उन चीजों में आपको स्टेप बाय स्टेप ही करना होगा। So this is the incorrect one कि हमेशा ही पॉजिटिव रोल लेके आती है, नहीं, ऐसा जरूरी नहीं है। चलो, which among the following is the correct meaning of alliance? Alliance की डेफिनेशन इसमें से कौन सी है? अलायंस की डेफिनेशन इसमें से कौन सी है? यार हिंदी में कैसे पढ़ाऊं? सेल्फ स्टडी यार सिर्फ पीपीटी से क्वेश्चन आंसर्स पढ़ने शुरू कर दो। मैं तो हमें, मैं तो यही बोलूंगी अब इस टाइम पे NCERT ना पढ़ के क्वेश्चन आंसर्स पढ़ो, जितने हो सके क्वेश्चन आंसर्स पढ़ो। हाँ हाँ रात को क्लास लेते हैं ना। Okay, two parties together form the government, leftist और rightist together form the government, when state and national parties together form the government. बेटा ये तो कोलेशन है। When several parties in a multi-party system join for the purpose of contesting election and winning power, and winning power, and winning power. बिल्कुल सही। देखो अलायंस और कोलेशन में डिफरेंस क्या होता है। कोलेशन में इलेक्शंस होने के बाद यानी कि रिजल्ट आने के बाद अलग-अलग लेवल पे अलग-अलग सरकार होती है, जो कि ये है। लेकिन अलायंस में इलेक्शन कंटेस्ट करने से पहले ही छोटी-छोटी पार्टी अलायंस बनाती है ताकि वो ज्यादा वोट्स गेन कर पाए और जीत पाए, ठीक है। Coming together federation is not found in, मैंने सुबह बताई थी, सॉरी कल बताई थी, हाँ सुबह बताई थी एक ट्रिक। होल्डिंग में एसबीआई और कमिंग में यूएसए। अब यहाँ पे यूएसए का मतलब है यूएसए, स्विट्जरलैंड और ऑस्ट्रेलिया, और ऑस्ट्रेलिया। तो इस अकॉर्डिंग इंडिया इसमें नहीं है, तो इंडिया होल्डिंग टुगेदर का एग्जाम्पल है, इंडिया होल्डिंग टुगेदर का एग्जाम्पल है। Clear? Okay, which one among the following pair is correctly matched? जनवरी उन्नीस सौ इक्कीस में हुआ लाहौर कांग्रेस सेशन, दिसंबर में हुआ सेकंड राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस, मार्च में हुई सॉल्ट मार्च, दिसंबर 1931 में हुआ खिलाफत। तो इसमें से कौन सा करेक्टली मैच्ड है? एक ही करेक्टली मैच्ड है, दिख ही रहा है, एक ही करेक्टली मैच्ड है, दिख ही रहा है। <coughs> मैं पीडीएफ भेज दूंगी अमित, मैं पीडीएफ भेज दूंगी, ठीक है। सब्सक्राइब कर दो चैनल को जिसने भी अभी तक नहीं किया है। गोल 1 मिलियन। सी पार्ट, इकलौता सॉल्ट मार्च बिल्कुल सही बताया हुआ है, इकलौता, इकलौता सॉल्ट मार्च बिल्कुल सही बताया हुआ है, बाकी सारे गलत है। लाहौर भी गलत है, सेकंड राउंड टेबल भी ईयर गलत है, खिलाफत मूवमेंट भी गलत है, सब कुछ गलत है। आओ असर्शन रीजन कर लेते हैं। जियो कल, जियो कल वर्कर, अच्छा एक सेकंड, एक बच्चा कह रहा है सॉरी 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 कि मैम एसबीआई का भी बता दो। एसबीआई का स्पेन, बेल्जियम, इंडिया। मैंने ये ट्रिक किसी बच्चे की देखी है कमेंट्स में, ये मेरी खुद की बनाई हुई नहीं है। Workers in organized sectors enjoy security of un-, of employment. Organized sector में जो लोग हैं, वर्कर्स हैं, उनके पास सिक्योरिटी होती है। Organized sector is registered by the government and have to follow the rules and regulations which are given in laws such as Factories Act, Minimum Wages Act, et cetera, et cetera. Easy peasy, easy peasy. अच्छा, पीपीटी को आपने कन्वर्ट कर दिया पीडीएफ में, वेरी गुड। ठीक है, मैप वर्क पे एक डेडिकेटेड लेक्चर भी बनाएंगे।
Very good Anant, eliminate करके किया, बहुत बढ़िया, वेरी गुड, बहुत अच्छा मेथड होता है ये किसी भी आ, ऐसे क्वेश्चन को करने का। केस स्टडी कैसे करें, जैसे इंग्लिश में अनसीन पैसेज करते हो, जैसे इंग्लिश में अनसीन पैसेज करते हो, ए पार्ट, वेरी गुड। और यार कल मैं सोच रही हूँ एक डेडिकेटेड एक घंटे का डाउट सेशन लूँ यूट्यूब पे, अगर आप लोगों को इंटरेस्टेड हो तो हम वो कर सकते हैं, आ, मुझे कोई दिक्कत नहीं है कल किसी भी टाइम, लेकिन एक डाउट लिस्ट तैयार होनी चाहिए, फालतू के डाउट्स नहीं होने चाहिए। पढ़ के आओगे तो डाउट्स होने चाहिए, ये नहीं है कुछ पढ़ा ही नहीं है और सब पूछी जा रहे हैं, पूछी जा रहे हैं, पूछी जा रहे हैं, ठीक है। Which of the following are the main components of a polity, और यार ये हम कर चुके हैं यार, चलो कोई बात नहीं, मैं बता चुकी हूँ, या इसमें हंड्रेड परसेंट ला सकते हो तुम लोग यार। history का टेस्ट, अच्छा वो वाला, वो मैं अभी भेज दूंगी, क्लास खत्म होते ही भेज दूंगी, बिल्कुल भेज दूंगी, बहुत बढ़िया याद दिलाया यार। और एमसीक्यू का टेस्ट रात को ले लेंगे यार, या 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 वेरी गुड वेरी गुड, सही है सही है सही है सही है। <clears throat> एक सेकेंड, हाँ ओके, आंसर आ गया। क्या है question? Yes, all of these, all of these बिल्कुल सही है, पहले डिस्कस कर चुके हैं। करेक्ट सीक्वेंस में आपको अरेंज करना है, बहुत इजी सा ही है ये भी। Transporting paper to factory, sale of books in book store, printing of pages, compilation of pages. कितना इजी है, आप खुद भी सोच सकते हो यार, ये खुद भी सोच सकते हो कि कैसे क्या अरेंज करोगे। एक पेपर ही तो बनाना है, एक पेपर ही तो फॉर्म करना है, तो क्या होगा इसका answer? Question number thirty four, thirty four, सबसे पहले क्या होगा? सबसे पहले क्या होगा? सबसे पहले हम भेजेंगे फैक्ट्री में। अच्छा तुम लोग कह रहे हो पहले, हाँ, हे भग्गू, हे भग्गू, आंसर प्रैक्टिस के लिए बेटा आप सॉल्व पेपर सॉल्व करें। मतलब मैं रुकी हुई हूँ, मैं दो मिनट रुकी रहूंगी, सॉरी, तुम मत कहना जल्दी करो, मेरे को एक बार देखना है इसका आंसर, मैं हैरान हो गई हूँ क्योंकि ऑप्शन पढ़ के।
मिसक्लिक मत बोलो, अब नहीं आ रहा है मैम। यार सबसे पहले हम फैक्ट्री के पास पेपर लेके जाएंगे, उसके बाद हम पेपर को क्या करेंगे, उसके बाद हम प्रिंटिंग करेंगे, फिर उसकी कंपाइलेशन करेंगे और फिर हम उसको बुक स्टोर पे बेचने जाएंगे। यानी कि first third, first third, fourth और सेकंड, तो बी पार्ट हुआ ना, बी पार्ट, बी पार्ट। यार तुम लोगों ने शुरुआत करी डी से और 25% ए भी है, ए और डी भी है, तो बी सही आंसर होगा। ये तो बहुत इजी था यार, जनरल का था यार ये तो। Which of the following belongs to taking loan from an organized sector? इसमें से ऑर्गेनाइज सेक्टर कौन सा है? ऑर्गेनाइज सेक्टर, ऑर्गेनाइज सेक्टर, जल्दी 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 आंसर करेंगे। ऑर्गेनाइज्ड सेक्टर। अरे यार व्लॉग आज आएगा 100%, इसके बाद वही उसी में लग रही हूँ, फिर रात की पीपीटी बनाऊंगी, फिर कल सुबह की भी पीपीटी है। अरे unorganized, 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 only organized is bank, only organized is bank. Okay, odd one out बता दो फॉलोइंग में से। यार ये मुझे पर्सनली बड़े गंदे लगते हैं क्वेश्चंस, मतलब देख लो बीइंग अ टीचर मुझे ही बड़े गंदे लगते हैं क्वेश्चंस, बहुत ही गंदे। Iron ore, manganese, nickel, cobalt, copper, lead, tin, bauxite, gold, silver, iridium, platinum. ठीक है, ये सारे प्रीशियस हो गए, ये सारे अच्छा फेरस नॉन फेरस में हो गए, कोल, पेट्रोलियम, नेचुरल गैस और लाइमस्टोन। ओके ओके समझ गए भाई, आ गया आंसर तो, आंसर तो आ गया। अच्छा तुमने भी कर दिया। अदिति कह रही है हे भगवान हे बग्गू। यस बेटा it's D because these are energy resources and all of the above are mineral resources. D is energy resources and all of the above are mineral resources. Okay, complete the table. Tertiary में आया बैंकिंग, तो प्राइमरी में क्या आया? फिशिंग, वीविंग, टीचिंग या कुछ भी नहीं। अरे यार इतना इजी सवाल अगर आ जाए ना तो बल्ले बल्ले हो जाए, बल्ले बल्ले हो जाए। 1 मिलियन होने वाले हैं, मैं Telegram पे बेटा भेजूंगी। हाँ जी, Of course fishing, fishing, fishing. चलो मैं मार्क्स पूछने वाली हूँ दो और सवाल के बाद तुम लोगों के, ठीक है। Shivangi took a loan of rupees 9 lakh from the bank to purchase a car. The annual interest rate on the loan is इतना and the loan is to be repaid in 4 years in monthly installment. The bank retained the papers of the new car as collateral, which will be ret-, okay, analyze the loan information given above considering one of the following correct option. Interest on loan, deposit criteria, mode of repayment. अच्छा, इन सारी चीजों को क्या बोलते हैं? इन सारी चीजों को जो भी आपको डेटा में दिया है क्या बोलते हैं? जी ट्वेंटी मेरी जान मैं करा चुकी हूँ। परसों फुल इको पढ़ाई, कल सुबह फुल सिविक्स पढ़ाई, आज सुबह फुल history पढ़ाई, कल सुबह फुल ज्योग्राफी पढ़ाऊंगी, शाम शाम को क्वेश्चंस लेके आ रही हूँ, बस। ब्रेक नहीं दूंगी, छुट्टी करूंगी सीधा, साढ़े चार तक छुट्टी। व्हाट्सएप चैनल का लिंक मिल जाएगा। क्वेश्चन नंबर पे आ गए हम 38। देखो मेरे बच्चों, टर्म्स ऑफ क्रेडिट इसका करेक्ट आंसर है, क्योंकि टर्म ऑफ क्रेडिट का मतलब होता है जब हम सारी चीजें देखें, यानी कि क्या वो कोलेटरल दे रही है, कैसे वो रीपे करेगी, क्या उसका रेट ऑफ इंटरेस्ट होगा, क्या वो ई एम आईज बनवाएगी, मंथली इंस्टॉलमेंट्स, ठीक है ना, ये सब कुछ टर्म्स ऑफ क्रेडिट में आता है, सब कुछ। चलो, dash department measures the GDP of a country. GDP कौन मेजर करता है यार? जीडीपी कौन मेजर करता है बताओ? दीपाली आप आना चाहेंगी इधर? है? मैं पोल नहीं लगवाऊंगी तब भी तुम लोग बोलोगे मैम पोल नहीं लगवा रहे। बेटा बच्चों जैसे क्वेश्चन आपके पेपर में ही दिए हुए हैं सारे। 39 का ए, 39 का ए, ये हमने पढ़ा था इको की मैराथन में कि जीडीपी मेजर करती है central government. Higher cost of borrowing means a larger part of the dash of the borrower is used to repay the loan. यानी कि अगर आप ज्यादा रेट ऑफ इंटरेस्ट पे लोन लेते हो, इसका मतलब किसका ज्यादा आपको देना पड़ रहा है, अपनी कोलेटरल का, एक्सपेंसेस का, अर्निंग्स का या सेविंग्स का? किसका आपको ज्यादा पे करना पड़ रहा है, किसका?
ऑफ कोर्स एंड ऑब्वियस, आप लोन किससे चुकाते हो, किस चीज से चुकाते हो आप लोन? दक्ष जी ओके कर लेंगे चेक बेटा। अर्निंग्स, अर्निंग्स वेरी गुड। अच्छा 40 में से मार्क्स, 40 में से मार्क्स जो शुरू से हैं बच्चे, 40 में से कितने आए? अब तीसरा पेपर शुरू कर रहे हैं, लास्ट 20 क्वेश्चंस, लास्ट 20 क्वेश्चंस करने लगे हैं। अभी मैं भेज दूंगी उसके 30 के एमसीक्यू के answer. Divyanshu wow very good, Harshita, Harshita Yadav very good, Palak here very good, Vishesh very good, Pradeep very good, very good. चलिए नेक्स्ट, महात्मा गांधी इंडिया में वापस कौन से ईयर में आए? जल्दी जल्दी यार प्लीज, जल्दी जल्दी करेंगे, जल्दी से निपटाएंगे ताकि आप लोग पढ़ के history का टेस्ट देने आओ, पढ़ के history का टेस्ट देने आओ। अच्छा आज history का टेस्ट कौन कौन ashu sir के साथ ही देना चाहता है, ये भी बता देना। वैसे देना चाहिए उनके साथ या नहीं, हम अकेले ही ले लें जल्दी जल्दी वाला। वेरी गुड, 1915 में वापस आए, बिल्कुल सही। Political party having its main objective of upliftment of lower caste people, communist party. अच्छा कह रहे हैं इनमें से कौन सी पॉलिटिकल पार्टी लोअर कास्ट के लिए उनके अपलिफ्ट करने के लिए वो चाहती है। चलो अगर ashu sir हुए ना तो आई ट्राई माय बेस्ट कि मैं उनको बुला लूं रात वाले सेशन में, ठीक है। हाँ जितने सुबह क्वेश्चन कराए थे उतने याद कर लो बिल्कुल। अच्छा क्या आया इसका आंसर भाई, क्या आया इसका आंसर? ऑफ कोर्स बहुजन समाज का मतलब ही होता है लोअर सेक्शन, तो लोअर सेक्शन को अपलिफ्ट करते हैं। पिक्चर को देखो, पिक्चर दिख भी रही है, कैसी पिक्चर है ये यार, गंदी सी, गोरा भी नहीं किया इस पिक्चर को यार पीपीटी वाले भैया ने। यार ये सारे ना ऐसे चारपाई से पे बैठे हुए हैं और यहाँ पे पूछ रहे हैं फिफ्थ राइट में कौन बैठा है यार, तुम्हें नजर भी नहीं आएगा यार, ऑफ कोर्स तुम्हें तो ये नजर भी नहीं आएगा। लेकिन एक्चुअली में यहाँ पे सुभाष चंद्र बोस जी की बात की जा रही है, यहाँ पे सुभाष चंद्र बोस जी की बात की जा रही है। चलो इसको आगे बढ़ रहे हैं। अरे history का पीडीएफ मैं दोबारा भेज दूंगी, तुम टेंशन मत लो, ठीक है। Which one of the following aspects was common between the writings of B R Ambedkar, E V Ramaswamy Naicker? Yes, print culture से है। इन दोनों ने क्या कॉमन चीज पे लिखा किताबें, किन दो कॉमन चीज पे इन्होंने किताबें लिखी थी, किन दो कॉमन चीजों पे? कंपाइलेशन मतलब मिक्सचर, मिलके। यस, कियान स्कूल से आ गया, लेकिन अभी भी वो घर पे नहीं है। मेरी क्लास थी तो वो गया है कहीं, उसको भेज दिया, बड़ा डिस्टर्ब करता है वो। पोल आ तो गया। अच्छा पुराने वाला है क्या? दोनों ने ही कास्ट सिस्टम ऑफ इंडिया के ऊपर बात करी, दोनों ने ही। ये किसका, ये कौन सा पोल है? पहले वाला है ये। चलो इसका ए है। Identify the cropping season with the help of the following information. ये क्रॉप्स उगाई जाती है विंटर में फ्रॉम अक्टूबर टू दिसंबर। अरे यार ये तो बहुत इजी है, मैंने तुम्हें बताया भी था। राबी मतलब आफ्टर रेन, राबी मतलब after rain. Some of the major crops are wheat, gram, mustard. Availability of precipitation during winter months helps in the success of these crops. तो क्या है इसका आंसर, क्या है इसका आंसर? मैंने तुमको बताया था राबी मतलब रेन के बाद, और रेनी सीजन के बाद आता है विंटर सीजन। तो विंटर सीजन में बात की गई है, इसीलिए हो गया ए पार्ट, ए पार्ट, ठीक है। जेंडर रिलीजन से यार दो से तीन नंबर का या फिर एक केस बेस्ड, कोई बड़ी बात नहीं है। मैं आज बैठ के एक बार सारे प्री बोर्ड फिर से गो थ्रू करूंगी और तुमको बताऊंगी कल वाली क्लास में। Forty six, forty six, what is meant by the term feminist? Feminist कौन है? फेमिनिस्ट कौन है? देखो बच्चों, फेमिनिस्ट कौन है? फेमिनिस्ट वो इंसान है जो क्या कहता है, औरतें और आदमियों के बीच क्या हो, इक्वालिटी हो, इक्वल राइट्स हो। The qualities which are considered typical for women, a person who believes in equal rights and opportunities for women, women believe that men and women are unequal, the man who looks like the women. What is this? <laughs> The man who looks like the women, ये क्या ऑप्शन हुआ? ये क्या ऑप्शन हुआ? अच्छा, एक बच्चा कह रहा है राबी मतलब रजाई, रजाई मतलब विंटर्स। वाह भाई वाह, ये भी बात सही है, ये भी बात सही है। ठीक है भाई, तो B part is the correct answer. Okay, match the following, कौन सी सॉइल पे क्या उगता है? कौन सी सॉइल पे क्या उगता है? 47 क्वेश्चन, 13 क्वेश्चन और बचे हैं इसके बाद बस। देखो अगेन आपको पता है ब्लैक सॉइल पे उगती है कॉटन, आपको पता है ब्लैक सॉइल पे उगती है कॉटन। इसके अलावा आपको इसमें क्या पता है? ए का फोर, ए का फोर, ए का फोर, लो जी आंसर आ गया, आंसर आ गया, आंसर आ गया। ओ आई मीन इधर फिर हो गया आपका लेटराइट में कैश्यूज, रेड एंड येलो में tobacco, C part, yes. Consider the following statement regarding non-democratic regimes and identify the incorrect one from the following. Outcome से, आउटकम से सवाल है। नॉन डेमोक्रेटिक रिजाइम्स के बारे में आपको बताना है। These type of government do not have to bother about public opinion. Non democratic के बारे में बोल रहे हैं। These type of government take less time to arrive at a decision. जल्दी से आ जाते हैं डिसीजन पे। Principle of individual dignity has legal force in non democratic. कोई इंडिविजुअल डिग्निटी नहीं है। These often suppress internal social differences. Internal social differences. Age नहीं आ रहा प्रत्युष शर्मा। हाँ रमन, यस <laughs> सही बात है, इनके 40 आ गए, एक तो आउट ऑफ सिलेबस था कह रहा है, बिल्कुल सही बात है। परसेंटेज बहुत कम है, परसेंटेज बहुत कम है, बहुत कम परसेंटेज, लेकिन आंसर है C. Principle of individual dignity में लीगल फोर्स होता है, जबरदस्ती करवाया जाता है। C is the correct answer. <coughs> Okay, dash is a national political party. Easy peasy मत लगाओ भैया, इसका पोल तो मत ही लगाओ, बिल्कुल भी मत लगाओ poll. Age of industrialisation is totally deleted, globalisation का कुछ पार्ट डिलीटेड है और ग्लोबल वर्ल्ड का भी बहुत सारा पार्ट डिलीटेड है।
Bahujan Samaj Party is a national party. Consider the following statement regarding language policy in India. Language policy के बेस पे बता दो। लैंग्वेज पॉलिसी में हिंदी को हमने ऑफिशियल लैंग्वेज डिटरमाइन किया। Hindi, there are 21 other languages. ये क्वेश्चन हमने किया है यार, कल वाली वॉर में किया है, कल वाली वॉर में किया है। Yes, English can be used Hindi के साथ ऑफिशियल लैंग्वेज। क्या तीनों बातें सही है? जल्दी बताओ। लेजिटिमेट मतलब पीपल्स ओन गवर्नमेंट। हाँ कल किया था, बच्चे कह रहे हैं हमने कल किया था, ठीक है। 1 2 3 बिल्कुल सही। अगला, तीनों सही थे मतलब। Which among the following pair is correctly matched? अरे वाह, करेक्टली मैच बता दो। ईयर्स, ईयर्स भी आप लोग अभी कंफ्यूज रहते हो, I know, years भी आप लोग अभी तो कंफ्यूज रहते हो थोड़ा, लेकिन करेक्टली बता दो। क्या ट्रेटी ऑफ वियना इस दौरान हुआ था? क्या ट्रेटी ऑफ वियना इस दौरान हुआ था? यार मुझे कौन-कौन बच्चा है जो इसके आंसर भी बताएगा, जो इसके आंसर भी बताएगा। जैसे ट्रेटी ऑफ वियना कब हुआ था ये बताओ, पहले ये बताओ कमेंट्स में, ट्रेटी ऑफ वियना पोल में आंसर करो, यहाँ मुझे ईयर्स बताते चलो। चलो ट्रेटी ऑफ वियना कब हुआ था? हाँ वेरी गुड, बिल्कुल सही। आज सुबह हमने किया 1815, ठीक है। Unification of Italy, unification of Italy सही है, यूनिफिकेशन ऑफ इटली सही है, ठीक है जी, सही है, वो तो आप लोग कह ही रहे हो। जर्मनी की बता दो, जर्मनी की बता दो, यूनिफिकेशन ऑफ जर्मनी कब स्टार्ट हुई, कब तक चली, जल्दी बता दो फटाफट से। हाँ हाँ, अच्छा पता है क्या है, ये देखो, देखा जाए ये 1814-15 हो गई, ये, ये देखा जाए तो ये हो गया है ना भाई, ये हो गया। नेपोलियनिक वॉर्स आपकी चली 1915 के आसपास, ठीक है, हाँ जी बिल्कुल, तो ये भी गलत है। तो इस अकॉर्डिंग हमारा क्या हो गया, बी हो गया। इस अकॉर्डिंग हमारा क्या हो गया, बी हो गया। एक बच्चा कह रहा है मैम 50 वाला क्वेश्चन गलत है, क्यों गलत है मेरे को रीजन के साथ बता देना, ठीक है। मैं आपको बता चुकी हूँ पचासों बार, हिंदी और इंग्लिश दोनों ऑफिशियल लैंग्वेज है, हमारी कोई नेशनल लैंग्वेज नहीं है, हमारी मदर टंग भी हिंदी है, ठीक है।
बेटा कियान घर पे ही नहीं है, वरना मैं मिलवा देती बेटा। After primary and secondary, there is a third category of activities that falls under tertiary sector. The tertiary sector is also called the service sector. The tertiary sector is also called the service sector. Simple, simple dimple, simple dimple. एक बच्चा कह रहा है ma'am India has no official language. ठीक है बेटा, ठीक है, ठीक है। मैंने और कोई पॉइंट तो मिस नहीं किया उसमें? ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ये भी ठीक है, ये भी ठीक है, कोई, कोई रिलेशन नहीं है, बातें दोनों ठीक है, बिल्कुल ठीक है, बिल्कुल ठीक है। Which of the following option describe coalition? पीछे बता चुकी हूँ, पोल मत लगाना सर इसका, पीछे बता चुकी हूँ लोगों को कोलेशन क्या होता है। पावर यूजुअली चेंज करती है दो पार्टीज में, alliance of several parties, several parties competing to win elections, या सारी की सारी बातें, या सारी की सारी बातें। यहाँ पे कोलेशन में क्या वो कंपीट करती है? कह रहे मैम डिम्पल की याद आ गई। मनीष history में क्या दिक्कत है यार, बैठ के पढ़ना पड़ेगा फिर तो यार, बिल्कुल पढ़ना पड़ेगा बैठ के, वरना तो दिक्कत हो जाएगी। बड़े मिक्स्ड आंसर है यार। Power usually changes between two main parties, coalition, an alliance of several parties to form the government, नहीं, several parties competing to win elections to form government. C, C part, describe coalition ना, सी पार्ट। बेटा ये compete कर रहे हैं अलग-अलग पार्टीज और वो अलग-अलग लेवल पे जीतेंगी, इस वजह से मैं सी कह रही हूँ, इस वजह से मैं सी कह रही हूँ। ये अलायंस वाली बात नहीं होगी, अलायंस में तो यार वो अलायंस ही हो गया, और यहाँ पे पावर यूजुअली दो पार्टीज में चेंज होती है, टू पार्टी सिस्टम हो गया, ये टू पार्टी सिस्टम हो गया। ग्राफ के अकॉर्डिंग आपको बताना है मैक्सिमम कौन सा सेक्टर शेयर करता है, ये भी कल वाले क्वेश्चन में था, ये भी कल वाले सेशन में था, ये भी कल वाले। मैम आपकी आवाज पता नहीं यार बैठ रही है बिल्कुल। हाँ हाँ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन करना बिल्कुल इनफ है यार, बिल्कुल बिल्कुल इनफ है। अच्छा आंसर बता दो यार जल्दी से, जल्दी बताओ जल्दी, जैसे ऐसे फिफ्टी पाँच क्वेश्चन रह गए एकदम हो रहा है अब तो जल्दी जल्दी निपट जाए। history पढ़ के आनी है, साठ में से साठ लाने हैं आज के सेशन में तुम लोगों को।
अबे यार, अबे यार क्वेश्चन तो देखते नहीं हो यार तुम लोग। Read the bar and find out which sector as compared to this has been maximum improvement in GDP contribution in the year 2013-14। चौदह, अच्छा सॉरी सॉरी, मुझे लगा 1973-74 का पूछ रहे हैं, सॉरी सॉरी, ठीक है सी, ठीक है ठीक है ठीक है। What are the different things that people seek in the society besides good income? Good income के अलावा क्या वो इक्वल ट्रीटमेंट चाहते हैं, फ्रीडम सिक्योरिटी चाहते हैं, रिस्पेक्ट चाहते हैं, या सारी चीजें चाहते हैं? तो हम लोग क्या चाहेंगे? हम लोग क्या एक चीज चाहेंगे, दो चीज चाहेंगे? नहीं, हम लोग क्या चाहेंगे? सारी चीजें चाहेंगे। अगला, find the odd one out from the following. सबसे घटिया सवाल फिर से आ गया। Wheat, rice, jowar, maize, pineapple, apricots, apples, mangoes, groundnut, linseed, gram, sesame, मूंग, उड़द, पीस, लेंटिल। बताओ। सॉरी, इसका आंसर करेंगे, ये वाला पोल एंड हो गया, इसका आंसर करेंगे। ओके, बच्चे कह रहे हैं बी। क्यों बी? रीजन के साथ। सबके वोट्स भी नहीं आ रहे हैं। बी क्यों कह रहे हो? क्योंकि ये, अ, हॉर्टिकल्चर में आता है इसलिए कह रहे हो। रीजन बताओ, रीजन बताओ, वाई बी? मेरे को अगर कोई भी ऑप्शन कर रहे हो वाई के साथ आंसर देना, क्योंकि बहुत डिस्ट्रीब्यूटेड आंसर है। हाँ, जो मुझे लग रहा था वो बहुत कम परसेंटेज है भाई, फ्रैंकली स्पीकिंग। पता है क्या यार, इसमें ना बेसिस भी बदल देते हैं। जैसे मुझे ये था कि हम लोग ये करेंगे ग्राउंडनट, लिनसीड, ग्राम और सीसम, क्योंकि ये सारी ऑयल सीड्स में आ जाती है, मैं इसलिए ये कह रही थी। और आप लोग कह रहे हो फ्रूट्स है, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता है मेरे ख्याल से, हॉर्टिकल्चर में आता है फ्रूट आप ये कह रहे हो, लेकिन ऐसे ये ऑयल सीड्स में आता है, ये फिर उसमें आ गया आपका, ये दालों में आ गया, है तो सारे अलग अलग ही, है तो सारे अलग अलग ही, है ना भाई। अब एक बच्चा कह रहा है जिसको हम लंबे समय तक नहीं स्टोर कर सकते, वो है राबी एंड खारिफ बोथ है, एक कह रहा है डी, है ना भाई।
है ना जैनम? यार इसका सी ग्राम्स ऑयल ऑल्स ये आएगा यार, इसका सी है, इसका सी है। मैं ना ऐसे क्वेश्चन चार पांच ना Telegram पे भी भेजूंगी, करते हैं यार इसको ऑडियो के फॉर्म में, ये दिक्कत करेंगे एग्जाम में अगर आ गए तो। Which one of the following is, uh, sorry following is the preceding government agency of NITI Aayog, sectors of economy. क्या है ये? प्लानिंग कमीशन है, प्लानिंग कमीशन है या क्या है? देखो नीति आयोग के बारे में तुमको बता देती हूँ, एक्चुअली ये प्लानिंग कमीशन है, इसका ए ही आंसर सही है, मैं बता देती हूँ ना ये इलेक्शन है ना ही ये है। ये प्लान करती है कि सेक्टर में कितना percentage of amount is, amount of people is engaged, कितना। यार तुम रॉन्ग लिखो राइट लिखो, मेरे को उसमें सी लगता है, विद रीजन लगता है, ऑयल सीड्स है सारी की सारी, इसीलिए सी कहा है। बेसिस अलग अलग बिल्कुल हो सकते हैं उस क्वेश्चन की, कोई बड़ी बात नहीं है। Kamlesh has taken a loan of 8 lakh from bank. Okay यार ये पहली बात तो ये सेम ही क्वेश्चन है बिल्कुल, कि क्या बता रहा है ये, ये सब क्या बता रहा है, सारी इंफॉर्मेशन क्या दे रही है, सारी इंफॉर्मेशन टर्म्स ऑफ क्रेडिट दे रही है, ये हमने सेम किया है क्वेश्चन। ह्यूमन डेवलपमेंट रिपोर्ट के अकॉर्डिंग हाईएस्ट इनकम किसकी है, इंडिया, पाकिस्तान, नेपाल या श्रीलंका? 2006 के अकॉर्डिंग बोल रहे हैं, 2006 के अकॉर्डिंग। देखो अन जनरल वैसे डेटा दिया होता है लेकिन ईयर लिखा होगा तो उसके अकॉर्डिंग इट इज श्रीलंका। सर अब पोल नहीं लगाना है, एक ही क्वेश्चन बचा है, उसके अकॉर्डिंग होगा श्रीलंका। <coughs> Last, identify the correct statements about Reserve Bank of India. India में ये करेंसी इशू करता है सेंट्रल गवर्नमेंट के बिहाफ पे, ये देखता है इनफॉर्मल सोर्सेज को, ये मॉनिटर करता है सेल्फ हेल्प ग्रुप्स को कि वो कैश बैलेंस मेंटेन कर रहे हैं कि नहीं कर रहे, ये देखता है बैंक को कि ये सिर्फ प्रॉफिट मेकिंग बिजनेस को ही या ट्रेडर्स को ही पैसे तो नहीं दे रहे। तो इनमें से क्या-क्या करेक्ट है, क्या-क्या करेक्ट है, हाँ क्या-क्या करेक्ट है। It sees that bank give loans only to, हाँ कि वो दे रहे हैं कि नहीं दे रहे, बस उन्हीं को दे रहे हैं ना। भाई बच्चे डी कह रहे हैं, बच्चे डी कह रहे हैं 1 2 3, हे भगवान। बेटा ना तो वो ये कहते हैं कि सिर्फ प्रॉफिट मेकिंग को दो, ना वो ये कहते हैं कि भैया सेल्फ हेल्प ग्रुप्स को देख रहे हैं, ना ही ये इनफॉर्मल को देखते हैं। ये तो करेंसी इशू करते हैं, ये तो करेंसी इशू करते हैं, है ना भाई, है ना भाई। तो ये हो गया, नहीं डी नहीं होगा, डी नहीं होगा। कह रहे हैं it sees that bank give loan only to profit making, नहीं ये नहीं होगा, इंग्लिश ही अलग है।
So these were your top 60 questions from complete SST. आज हम करेंगे history के क्वेश्चंस रात को 9 बजे मिलते हैं, और कल सुबह करेंगे ज्योग्राफी। कल सुबह करेंगे ज्योग्राफी। जाते आते सेशन को लाइक कर जाना, चैनल को सब्सक्राइब कर जाना, ऑल्सो रात को पढ़ के आना। history का सारा डेटा मैं फिर से पिंड लिंक पे Telegram पे भेज रही हूँ पीडीएफ फॉर्म में, ठीक है, और ये वाली पीपीटी भी भेज रही हूँ। See you all tonight at 9 PM. Bye bye.